नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर। और आज हम बात करने वाले टाटा मोटर्स के बारे में। एक्चुअली राजेश जी जो हमारे एक व्यूअर्स हैं, उन्होंने कहा मुझे टाटा मोटर्स के ऊपर एक वीडियो बनाए, तो thank you Rajesh ji recommendation के लिए। और वीडियो आपके सामने है, तो आप देख सकते हैं। बेसिकली मैंने एक मंथ का चार्ट खोल रखा है। आ, शेयर था एक सौ आठ रुपये का, और उसके बाद में फिर ये आप यहाँ पर देखें, यहाँ डाउन है, यहाँ अप है, फिर डाउन है, फिर अप है, फिर डाउन है, फिर अप है, फिर डाउन है। तो इसके अंदर में जो बेसिकली जो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक सौ दो रुपये का हो गया, फिर वापस से इंक्रीज हुआ, फिर डिक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज, फिर डिक्रीज, ठीक है। और ये लास्ट टाइम जो है one zero one point seven nine seventy आया, उसके बाद में थोड़ा सा रैली आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप रैली देख सकते हैं ये, ठीक है। अब इसके अंदर में सबसे बड़ी बात क्या थी, जो टाटा मोटर्स है उसके अंदर एक्सेप्शनल लॉस हुआ है, ठीक है, एक्सेप्शनल लॉस हुआ कंपनी को। और उसके बाद आप देखेंगे तो कंपनी का शेयर अब गया है। अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि जो शेयर है अब क्यों गया, क्योंकि ऑटो इंडस्ट्री में इक्यासी परसेंट का आपको जंप देखने को मिला है। सेल जो है वो इक्यासी परसेंट इंक्रीज हो गई है मुकाबले क्वार्टर वन के। ये क्वार्टर वन की और क्वार्टर टू की कंपैरिजन हो रही है, तो क्वार्टर वन के मुकाबले इक्यासी परसेंट जंप आया है auto sector के अंदर। इसलिए आप देखेंगे auto sector के जो शेयर्स हैं जो कि बिल्कुल नीचे चल रहे थे वो ऊपर आ गए हैं, ठीक है। अब हम बात करें टाटा मोटर्स के बारे में। मैक्सिमम चार्ट को अगर मैं खोलता हूं तो मैक्सिमम चार्ट आप देखेंगे ये लेवल टच करके आने ही वाला था छह सौ रुपये का। अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर एक लेवल है छह सौ रुपये का, ऑलमोस्ट ये दो बार यहाँ पर आके इसने रेजिस्टेंट लेवल बनाया, ठीक है। ये डबल बॉटम होता है, डबल बॉटम अगर आपको नहीं पता तो ये डबल बॉटम होता है, जो डब्लू वाला शेप है यहाँ नीचे, ये और ये। तो डब, ये डबल बॉटम में क्या होता है, डबल बॉटम का मतलब होता है कि प्राइस अप जाने वाला है। तो देखिए जब यहाँ पे इसने डबल बॉटम बनाया तो प्राइस अप गया। अभी इसका रेजिस्टेंट लेवल यहाँ पर है, जो कि अगर आप कंपेयर करेंगे तो वो ऑलमोस्ट इसके बराबर में यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं। तो बेसिकली कंपनी कहाँ है अभी? कंपनी अभी अपने दो हज़ार ग्यारह से पहले, मतलब दो हज़ार दस के दो हज़ार नौ और दस के आसपास में मतलब कंपनी फॉल कर रही है अभी, ठीक है। इसके बीच का इसमें अच्छा मतलब मोमेंटम था और वो अब गिर गया है। टाटा मोटर्स मैं आपको रिकमेंडेड नहीं करूंगा राजेश जी, टाटा मोटर्स, क्योंकि कंपनी के अगर मैं आपको फंडामेंटल दिखाता हूं, टाटा शेयर के अगर आपको मैं फंडामेंटल दिखाता हूं तो फंडामेंटल देखें आप, कंपनी का मार्केट कैप अच्छा, ठीक है, करंट प्राइस आपको पता ही है, 52 वीक लो है ये है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। बुक वैल्यू दो सौ चार रुपये का है, शेयर मिल रहा है आपको आधे रेट में, लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों माइनस है, दोनों माइनस है। सेल्स ग्रोथ देखिए आप, दोनों माइनस है। तो जहां पर नेगेटिव हो रहा है कंपनी के अंदर, आप उस शेयर के लिए आप ना जाएं, ठीक है। कंपनी फंडामेंटली मजबूत नहीं है। वॉरेन बफेट कहते हैं कंपनी वो लेनी चाहिए जो फंडामेंटली मजबूत हो और जिसके प्राइस डाउन आ गए हों, समझ रहे हैं आप। तो अगर हम बात करते हैं इसके पीयर कंपैरिजन की, तो उसका दूसरा जो पीयर कंपैरिजन है वो है ashok Leyland, ठीक है। अभी आ, आप देखें तो ये नेट प्रॉफिट आपको यहाँ दिख रहा है, नेट प्रॉफिट यहाँ पर आया हुआ है आठ हज़ार करोड़ का नुकसान प्रॉफिट में, और प्रॉफिट में गिरावट आ रही है परसेंटेज वाइज 134, सेल्स में गिरावट है 47% का। वहीं आप अगर ashok Leyland का देखें तो ashok Leyland सेकंड नंबर की सबसे बड़ी कंपनी है मार्केट वाइज, और 18 करोड़ का इसने प्रॉफिट कमाया। हालांकि इसकी सेल्स और इसकी नेट प्रॉफिट में भी माइनस है, नेगेटिव है, लेकिन कंपनी स्टिल प्रॉफिट जनरेट कर रही है। अब आपको दिखाता हूं इसमें और लेलैंड में क्या कंपैरिजन है। मैंने ashok Leyland को खोला है। ashok Leyland भी हैवी मोटर व्हीकल और लाइट मोटर व्हीकल बनाती है, लेकिन फंडामेंटली आप देखेंगे ना तो return of capital employed 29, return on equity 25, return और सेल्स ग्रोथ जो है 15%, दोनों टू फिगर्स के नंबर हैं ये वाले, return on capital employed, return on equity और सेल्स भी जो है वो टू फिगर्स के नंबर हैं तीनों के। तो फंडामेंटली कंपनी बहुत अच्छी है। बुक वैल्यू इसका जो है वो 24, बुक वैल्यू से जस्ट डबल पे चल रहा है प्राइस। आप स्टॉक का पीई रेशियो देखेंगे तो 48 है, थोड़ा सा हाई है, ठीक है। और इसके ऑल टाइम चार्ट के हाई की अगर हम बात करते हैं तो ऑल टाइम चार्ट हाई आप देखेंगे तो कंपनी ऑलमोस्ट 160 का जो टारगेट है यहाँ पर वो कंपनी टच करके आई है 160 का टारगेट। अब कंपनी के जो पीयर कंपैरिजन है वो हमने ऑलरेडी बात की थी। कंपनी ने भी लॉस किया, लेकिन इसका लॉस और इसका लॉस, टाटा का लॉस, ज़मीन आसमान का फ़र्क था दोनों के लॉस में, ठीक है। और उसके अलावा अगर आप देखेंगे कंपनी, कंपनी ने प्रॉफिट ही जनरेट किया है एक्सेप्ट दिस जो अभी जो क्वार्टर है इसको छोड़कर। और ईयर वाइज अगर आप बात करेंगे तो ईयर वाइज कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है, था हज़ार करोड़ों में इसका प्रॉफिट आ रहा है, यहाँ पर इसका प्रॉफिट नीचे गिर गया है। तो ashok Leyland को मैं आपको प्रेफर करूँगा ओवर Tata motors के। और इसका आप प्रमोटर्स होल्डिंग देखेंगे तो 51% का है, 50 प्लस होना चाहिए जो कि बहुत अच्छा है। प्रमोटर होल्डिंग Tata motors में भी है, लेकिन प्रमोटर्स होल्डिंग अगर Tata motors की अगर आप देखें Tata motors की प्रमोटर होल्डिंग को अगर आप देखें तो ये रही प्रमोटर होल्डिंग कितनी है, 50 से नीचे है, 50 से नीचे है प्रमोटर्स होल्डिंग टाटा की। ये देखिए, जिसमें टाटा सन्स के पास में 39% है, टाटा इंडस्ट्रीज के पास में 2% है, ठीक है, और टाटा केमिकल लिमिटेड और टाटा की जो कंपनियां उनके पास में है, लेकिन कम है, 50 से कम है। एक और शेयर जो कि डार्क हॉर्स है, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है पर्सनली, मैं अपना इन्वेस्टमेंट Tata motors में था, मेरा इन्वेस्टमेंट, मैंने टाटा मोटर का शेयर 78 रुपीज़ में लिया था और मैंने उसको 103 में प्रॉफिट बुक करके मैंने उसको बेच दिया था, जब तक इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट नहीं आया था, क्योंकि मुझे पता था कि क्वार्टर वन का रिजल्ट नेगेटिव आने वाला है और उसके जस्ट बाद में ही ऑटो इंडस्ट्री का रिजल्ट आ जाएगा, ये किसी को नहीं पता था। इससे थोड़ा सा रैली देखने को मिला, लेकिन जल्दी आपको इसमें नेगेटिव दिखने को लग जाएगा धीरे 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 धीरे। वहीं बात करते हैं ashok Leyland की। ashok Leyland काफ़ी अच्छा है, थोड़ा स्लो चलेगा लेकिन इसका टारगेट अच्छा है, पैसा ये आपका डबल करेगा। ऑल टाइम हाई 160 रुपीज़ का गया हुआ है, अभी 50 के आसपास का शेयर है, 100 रुपये आराम से टच करेगा ये एक साल के अंदर अंदर में। तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो अच्छी फंडामेंटल मजबूत कंपनी में आप करें। और जिस डार्क हॉर्स की मैं बात करने वाला हूँ आपसे, वो डार्क हॉर्स है motherson सुमी। जी हाँ, motherson Sumi. Return of capital employed 17 का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 15 का है और सेल्स देखिए आप 20%। उन तीनों के अंदर में इसका सेल्स परसेंट सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और आ, हम बात करते हैं पीयर कंपैरिजन के बारे में, तो देखिए सेकंड नंबर पे आ रहा है बॉश, फर्स्ट पे है, सेकंड नंबर पे motherson सुमी है मार्केट कैप के हिसाब से। और जो लॉस है सारा ये ऑटो इंडस्ट्री है, ठीक है, ये बैटरीज का कंपनी है, अमरा राजा बैटरीज और एक्साइड बैटरीज। तो यहाँ पर इसका लॉस था जो कि ऑलरेडी आज मतलब कल के दिन इसका क्वार्टर रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। ऑलरेडी देखिए क्या होता है, जब क्वार्टर रिजल्ट आता है ना तो कंपनी क्या होती है, पहले से ही उसको करेक्शन करना स्टार्ट कर देती है। अगर पॉजिटिव होता है तो पहले से ही बढ़ने लग जाता है और नेगेटिव आता है तो स्टेबल चलता है, और जिस दिन क्वार्टर रिजल्ट आएगा उस दिन डाउन हो जाता है, ठीक है। और अगर ऊपर जाएगा तो नीचे आएगा करेक्शन के टाइम पे, ठीक है, ऐसे होता है। तो यही चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो motherson सुमी मैं इसलिए आपको प्रेफर कर रहा हूँ कि motherson सुमी ने बोनस दिया है, motherson सुमी ने अपने स्टॉक और अपने जो ग्रोथ है उसको इंक्रीज किया है और मार्केट वाइज सबसे बेस्ट इंडस्ट्री इंडस्ट्री है ऑटो की। मैं आपको दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हैं 97 के अंदर में बोनस दिया टू इस टू वन, फिर 2000 में दिया टू इस टू वन, दो हज़ार पाँच में दिया टू इस टू वन, दो हज़ार सात में दिया टू इस टू वन, ठीक है। उसके बाद में आप, आप ऊपर चलते हैं, ठीक है, उसके बाद में अगर आप देखेंगे फिर 2012 में दिया इसने टू इस टू वन, फिर उसके बाद के अंदर 2013 में दिया इसने टू इस टू वन, फिर 15 में दिया टू इस टू वन, फिर 17 में दिया, 18 में दिया। कंजिक्यूटिव, कंजिक्यूटिव बोनस इशू दे रही है भैया, कंजिक्यूटिव। अगर इसका मार्केट प्राइस ऊपर जाते जाते नीचे है और एक लेवल पे चल रहा है फिर नीचे है, भाई ये जो ब्रेकआउट्स है ना ये बोनस के हैं, ये बोनस के, ऐसा नहीं है कि कंपनी हमेशा ही लॉस कर रही है। फर्स्ट टाइम कोविड नाइन्टीन के कारण क्वार्टर रिजल्ट में थोड़ा सा फर्क आया है, बाकी कंपनी अगर बोनस दे रही है इसका मतलब प्रॉफिट है, कंजिक्यूटिव प्रॉफिट है भैया। अगर आपने टू इस टू वन का मतलब क्या हुआ कि भाई आपके पास है, सपोज आपने motherson सुमी के 50 शेयर खरीदा है, 50 शेयर का टू इस टू वन क्या होगा, 25 शेयर और आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर सपोज आपने ये शेयर यहाँ खरीदे होते 12 में, तो 12 के अंदर आपको 50 प्लस 25 75 शेयर हो जाते। फिर आप 13 में जाते, फिर उसने टू इस टू वन दिया तो 75 का हाफ वापस आप कर लें, ठीक है, तो ऑलमोस्ट 37 शेयर आपके पास में और जुड़ जाते, ठीक है, 37 शेयर और जुड़ जाते। फिर उसके बाद में आप 15 में जाते, ठीक है, फिर 15 में जाने के बाद में आपके पास में अभी टोटल हो जाते हैं आपके पास में ऑलमोस्ट, अ, 112 शेयर, 112 में फिर टू इस टू वन का शेयर आता, फिर टू इस टू वन का मतलब 112 का आप वापस हाफ कर लें, ठीक है, ऑलमोस्ट 57 के आसपास में शेयर आ जाएंगे, ठीक है, फिफ्टी सेवन, अ, फिफ्टी सिक्स के आसपास में 56 शेयर आप फिर वापस ऐड कर लें तो 112 के अंदर, फिर आप 17 में आए, फिर उसके बाद में वापस ऐड कर लें, फिर 18 में आपके पास, तो आपके पास में अल्टीमेटली आपने शेयर कितने खरीदे थे, 50 शेयर, कब, 2012 में, ठीक है, 2012 की प्राइस से। आज आपके पास में शेयर होते ऑलमोस्ट 250 शेयर के आसपास में, ठीक है, और आप देखिए 5 गुना बढ़ गया आपका शेयर, 5 गुना शेयर बढ़ गया, और वो आज की प्राइस से आप काउंट करते तो जो शेयर आपने सपोज 50 रुपए का शेयर अगर आपने आ, मैं तो आज की प्राइस से आपको एक बार एग्जांपल के लिए लेके चलता हूँ, 100 रुपए में भी लिया होगा तो आपने खर्च कितने करें, 5000 रुपए, ठीक है, 5000 रुपये। लेकिन अभी आपके पास शेयर कितने हो गए, ढाई हज़ार। ढाई हज़ार को अगर आप 100 से गुणा करेंगे तो आपके पास 25,000, पैसा 5 गुना हो गया भाई, 5 गुना पैसा हो गया आपका। आज के प्राइस से बता रहा हूँ, उस टाइम के प्राइस में तो आपने आ, आ, करीब 40-50 रुपए के आसपास खरीदा होता, तो ऑलमोस्ट पैसा 10 गुना हो गया है एक तरीके से। इसलिए मैं आपको motherson सुमी रिकमेंड करूंगा ओवर टाटा और लेलैंड के लिए। सेकंड जो प्रायोरिटी रहेगी वो लेलैंड रहेगा अगर Tata motors और लेलैंड की बात की जाए तो। तो guys Rajesh ji thank you so much comment करने के लिए, और guys thank you so much for watching this video. और guys please subscribe my channel and hit the bell icon, और आप भी इसी तरीके से रिकमेंडेशन करें, मैं आपके रिकमेंडेशन पर वीडियो बनाऊंगा। और thank you so much for watching this video, और please subscribe my channel and hit the bell icon ताकि आपको न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, और आपका प्यार मेरे साथ यूं ही जुड़ा रहे, यूं ही बना रहे। धन्यवाद।